दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती सरकार के साथ साथ अभ्यर्थियों के बीच भी चर्चा का विषय बनी हुई है। वैसे तो अगर आप ये कहें कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण की अनदेखी करना और फिर आंसर की पर सुप्रीम कोर्ट में जो सरकार की याचिका थी उसका खारिज होना, यह सभी सरकारी अधिकारियों के लिए गले की फांस बन गया है। वर्तमान समय में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक भी पद रिक्त नहीं है। कुल मिला के तीन चरणों में सभी पद भर दिए गए थे, लेकिन वर्तमान समय में देखा जाए तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अड़सठ सौ की जो लिस्ट है, जो कि आरक्षण की क्षतिपूर्ति करने के लिए जारी की गई थी सरकार के द्वारा, और लगभग एक हज़ार ऐसे अभ्यर्थी जो अब नए नए पास होने वाले हैं। कुल मिला के लगभग देखा जाए तो अठहत्तर सौ के आसपास अभ्यर्थी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में नियुक्ति पाने के दावेदार हैं। और अब इनको नियुक्ति कैसे मिलेगी, ये मामला बड़ा ही जटिल होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोर्ट ने यह भी कहा था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक भी नए पद सरकार जोड़ नहीं सकती है, और यही वजह थी कि अड़सठ सौ की जो लिस्ट जारी हुई थी उसमें नियुक्ति नहीं मिल पाई थी। तो ये जो पूरा का पूरा मैटर है फ्रेंड्स, ये काफ़ी जो है जटिल होता जा रहा है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आज के अखबारों में इस पर काफ़ी जो है आर्टिकल आज पब्लिश हुए हैं। परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती अब बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों के गले की फांस बन रहा है। लिखित परीक्षा में एक प्रश्न गलत के मामले में सरकार की अपील सुप्रीम कोर्ट में खारिज होने के बाद अधिकारियों के लिए एक हज़ार अभ्यर्थियों को नौकरी देना चुनौतीपूर्ण कार्य हो गया है। अगर कुल मिला के अठहत्तर सौ जो पद हैं, इस पर सरकार कैसे नियुक्ति देगी और कौन से नियम बनाएगी? क्या उनहत्तर हज़ार में जो लोग पहले से ही जॉब पा चुके हैं उनको बाहर किया जाएगा, यानी कि जिनको गलत रिजर्वेशन का लाभ मिल गया, मतलब ये कि जिनको ओबीसी और एससी एसटी की सीटों पर रखा गया, क्या वो बाहर होंगे ताकि अड़सठ सौ को समायोजित किया जा सके? और अगर ऐसा नहीं भी होता है तो फिर जो बाद में एक हज़ार आंसर की के आधार पर जो पास हो रहे हैं तो उनका क्या होगा? मिला जुला कर ये सारा रायता जो है सरकार का फैलाया हुआ है। और अब यहाँ पर देखने योग्य होगा कि सरकार क्या कदम उठाती है। देखो, लोकसभा के चुनाव भी हैं और ये भी स्पष्ट है कि केंद्र हो या फिर प्रदेश हो, दोनों ही जगह बीजेपी की सरकार है। तो इस मसले को हल करना ये सरकार की प्राथमिकता में होना चाहिए और होगा भी। तो लेकिन देखना ये होगा कि अब ये जो मैटर है वो किस प्रकार से आगे बढ़ता है। आज आरक्षण मामले की सुनवाई भी है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण की अनदेखी मामले की सुनवाई 14 नवंबर को आज इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में होनी है। तो यहाँ पर देखना ये होगा कि देखो, पूरा तो यही लग रहा है कि आज भी कोई डिसीजन तो नहीं आने वाला है, एक अगली डेट ही मिलेगी, लेकिन ये डेट किस आधार पर मिलेगी, मतलब अगली डेट पर कोर्ट क्या जानकारी तलब करना चाहता है या फिर कोर्ट का रवैया क्या है, ये देखना काफ़ी दिलचस्प रहेगा। फिलहाल हमारी नज़र तो बनी रहेगी दोनों ही घटनाओं पर कि जो नई लिस्ट जारी हो रही है आंसर की पर, उसकी नियुक्ति कैसे होगी और साथ ही साथ आरक्षण मामले की सुनवाई में क्या हुआ, तो इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो मैं शाम को अपलोड करूंगा अबाउट चार से पाँच के बीच में, तब आपको सारी स्थिति के बारे में पता चल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रयागराज हाई कोर्ट, प्रयागराज उनहत्तर हज़ार भर्ती में आरक्षण के अनदेखी मामले की सुनवाई 14 नवंबर को यानी कि आज होनी है। और दोस्तों आज 14 नवंबर है तो आज बाल दिवस भी है। आप सभी को बाल दिवस की ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं। यूपी टीजीटी और पीजीटी के एग्ज़ाम डेट अभी तक डिक्लेयर नहीं हुए हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया भी था कि सोशल मीडिया पर और जो हर जगह बिना मतलब की बहस हो रही है उसमें उलझने का कोई औचित्य नहीं है आपका। आप मान के चलना कि जो भी परीक्षाएं होनी है अब फरवरी के बाद होंगी। फरवरी में लगभग एक महीने तक बोर्ड की परीक्षाएं भी होंगी, लेकिन अगर परीक्षा करवानी होगी तो बीच में जो संडे पड़ता है, क्योंकि ये जो परीक्षा होती है सैटरडे संडे को होती है, तो ये परीक्षा हो सकती है, ठीक है, क्योंकि अभी बोर्ड का जो टाइम टेबल है वो नहीं आया है। अगर सरकार चाहे तो आराम से जो है शनिवार रविवार के बीच में परीक्षा भी हो सकती है, मतलब बोर्ड परीक्षा के बीच में भी ये परीक्षा करवाई जा सकती है। संभावना बन रही है कि फरवरी या मार्च में ये परीक्षा होगी, लेकिन उसके पहले कोई अगर ये कहता है कि जनवरी में परीक्षा हो जाएगी या फिर दिसंबर में हो जाएगी, दैट्स इम्पॉसिबल, इसका कोई आधार नहीं है। क्यों? क्योंकि कई कारण मैं आपको बता चुका हूँ। अभी तो नवंबर में आपका जो चयन आयोग है वही पूरा हो जाए, वही बहुत बड़ी बात है। खैर 15 नवंबर को सुबह 11 बजे प्रयागराज पत्थर गिरजाघर के सामने जो बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं, अभ्यर्थी हैं, वो एक प्रदर्शन करने वाले हैं, जहां पर वो मांग रखेंगे कि माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति जल्द से जल्द हो, टीजीटी पीजीटी की परीक्षा तिथि जल्द से जल्द घोषित हो, तदर्थ बाद खत्म किया जाए, सभी पदों को टीजीटी पीजीटी 2022 के अंतर्गत लाया जाए, यानी कि पदों की संख्या को बढ़ाया जाए। और भी तमाम चीज़ें मांगी जा रही हैं। एलटी और जीआईसी की जो समकक्ष योग्यता है उसका जो विवाद है वो भी समाप्त किया जाए, एलटी ग्रेड का विज्ञापन शीघ्रातिशीघ्र जारी किया जाए। ये तमाम मांगों के साथ बच्चे जो हैं वो 15 नवंबर को पत्थर गिरजाघर के सामने रहेंगे। तो प्राथमिक शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के लिए भी इसमें मांग की जाएगी कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन भी जारी होना चाहिए। 2022 में तो इम्पॉसिबल है, 2023 में देखते हैं। वैसे पूरी संभावना बन रही है कि 2023 में प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो सकता है, क्योंकि 2024 में चुनाव है तो सरकार के लिए यह एक उचित समय रहेगा। और जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि सारी चीज़ें जो यहाँ पर होती हैं वो इस पर भी निर्भर करती हैं कि कब और किसको किससे लाभ होता है, तो इसलिए भी संभावना बन रही है। नौ साल बाद पूरी हुई प्रधानाचार्य भर्ती, सत्रह मंडलों का परिणाम जारी। बहुत सारे अभ्यर्थी तो रिटायर हो गए होंगे, पता नहीं पेंशन पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं, लेकिन फिलहाल 2013 में विज्ञापन लिए गए थे और 10 साल के बाद 2023 ही मान लो, दो महीने एक डेढ़ महीने बचे हुए हैं, तो लगभग 10 सालों के बाद ये भर्ती पूरी हुई है। और अब जो मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दी गई है सत्रह मंडलों में। इसमें प्रयागराज, वाराणसी, देवीपाटन, फैज़ाबाद, लखनऊ, अलीगढ़, आगरा, सहारनपुर, मुरादाबाद, झांसी, बस्ती, बरेली, आजमगढ़, चित्रकूट, मिर्जापुर, मेरठ और गोरखपुर मंडल का जो परिणाम है वो जारी कर दिया गया है। इसके पूर्व चयन बोर्ड ने बीते शुक्रवार को कानपुर मंडल का रिजल्ट जारी किया था। तो अब जिन लोगों को नियुक्ति मिल चुकी है, अब वो लोग प्रिंसिपल पद के पद पर काम करेंगे। और देखो, यहाँ पर एक बड़ा बदलाव भी आपको देखने को मिलेगा। आपने देखा होगा कि जो फीस की मतलब प्रतिपूर्ति की जाती है, जो बच्चे इंटरमीडिएट में या फिर स्नातक में प्रवेश लेते हैं तो उनकी उनकी जो फीस होती है, सरकार समाज कल्याण विभाग की ओर से उनको प्रतिपूर्ति की जाती है। तो यहाँ पर एक नियम और लगने वाला है, वो क्या है कि प्रदेश में राज्य या राष्ट्रीय स्तर की प्रवेश परीक्षा से जो लोग एडमिशन लेंगे, सिर्फ उन्हीं को जो ये सुविधा है, यानी कि जो छात्रवृत्ति है और शुल्क प्रतिपूर्ति है, ऐसे समझो स्कॉलरशिप और जो पैसा मिलता है आपकी एडमिशन के लिए, जो पैसा आप खर्च करते हैं, जो पैसा आपके खाते में आता है, तो उन्हीं को मिलेगा जो लोग एक सिस्टम से आएंगे। मतलब जैसे होता है ना, एनटीए के द्वारा जो सीयूईटी हुआ है, या तो उससे आपका एडमिशन हुआ हो, या फिर स्टेट लेवल पर कोई कॉमन एग्ज़ाम हुआ हो, अगर उससे आप एडमिशन लेते हैं। डायरेक्ट एडमिशन लेने वालों को जो ये अभी तक मिलता था स्कॉलरशिप और जो फीस वापसी होती थी, तो अब ये नहीं होगा, ठीक है। तो इसके लिए भी नियम बन रहे हैं। प्रदेश सरकार अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और कुछ लगभग ढाई लाख रुपए और अन्य वर्गों को लगभग दो लाख रुपए तक सालाना आय होने पर छात्रवृत्ति और शुल्क भरपाई की सुविधा देती है। तो वर्तमान में सभी वर्गों के पचपन लाख से ज़्यादा छात्र इस योजना का लाभ लेते हैं। इसमें सभी को लाभ मिलता है, मतलब जनरल हो, ओबीसी हो, एस सी एस टी हो। और हर साल बजट की कमी के चलते कुछ लोग रह भी जाते हैं, तो अब उन्हीं लोगों को छोड़ा जाएगा जो लोग डायरेक्ट जाके एडमिशन लेते हैं। अब उनको प्राथमिकता दी जाएगी जो लोग एनटीए के माध्यम से, सीयूईटी के माध्यम से, या फिर इसी प्रकार से अगर स्टेट लेवल कोई एडमिशन टेस्ट होता है तो अगर उसके माध्यम से वो एडमिशन लेते हैं तो उनको ही प्राथमिकता में रखा जाएगा। तो इस पर भी काम चल रहा है। तो दोस्तों ये थी आज की पूरी अपडेट और बने रहिए हमारे साथ। देखिए, बहुत सारे लोग खंड शिक्षा अधिकारी की या फिर आर ओ आर ओ की या फिर यूपी पी सी की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए मैं लगातार आपको अपडेट देता रहता हूँ। और ये भी है कि करंट अफेयर पढ़ते हुए आप लोग आगे बढ़िए, करंट अफेयर रेगुलर आप लोग पढ़ते रहिए। करंट अफेयर का जो वीडियो होता है वो आपको दे दिया जाता है Study with Gyan Prakash two point zero पर। वहाँ पर डेली करंट अफेयर का जो वीडियो है वो आपको मिल जाता है, उसको ज़रूर आप लोग वॉच करें। और आज सोमवार है तो आज इसी चैनल पर आपको साप्ताहिक करंट अफेयर का वीडियो मिल जाएगा, तो उसको भी आप लोग जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से रिवीजन करते हुए आगे बढ़िए ताकि परीक्षा में सबसे अच्छे अंक आप प्राप्त कर पाएँ। तो दो वीडियो देखना तय करिए, एक तो करंट अफेयर का वीडियो जो कि Study with Gyan Prakash two point zero पर होता है, इसके लिए लिंक मैं आपको कम्युनिटी टैब में शेयर कर देता हूँ, Telegram Channel पर शेयर कर देता हूँ, वहाँ से जाकर अभी आप देख सकते हैं। या चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और पहले कमेंट बॉक्स में भी। और आज का जो साप्ताहिक रिवीजन है वो भी आप लोग जरूर वॉच कीजिएगा। Thank you so much. और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर आप लोग नहीं करते हैं तो प्लीज़ लाइक और शेयर किया करें। Thank you so much.